हेलो एवरीवन, अभी अभी RRB NTPC NTPC के द्वारा एक नया अपडेट आया है। आज 15 जून है 2021 को नया अपडेट आया है कि जितने भी सा, सारे एप्लीकेशंस दिए गए थे एनटीपीसी के लिए, उनमें से Valid एप्लीकेशन कितने हैं, ठीक है, बाकी सारे रिजेक्ट हो गए हैं। तो Valid एप्लीकेशन जब मिल गया हम लोग को, तो हम लोग ये भी बता सकते हैं कि किस जोन में कंपटीशन ज़्यादा है और किस जोन में कंपटीशन कम, यानी कि एक सीट के लिए कितने स्टूडेंट लड़ रहे हैं कौन से जोन में, ठीक है। तो टोटल सीट की भी बात करेंगे तो वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं आरआरबी चेन्नई का वेबसाइट में है, ठीक है। आरआरबी चेन्नई का वेबसाइट में ही देखा गया था ये नोटिस कि आरआरबी चेन्नई, देखिए हम लोग खोल रहे हैं आरआरबी चेन्नई, तो यहाँ पे यहाँ पे ये आ रहा है समरी ऑफ Valid एप्लीकेशन, ठीक है, यानी कि कितने एप्लीकेशंस वैलिड हुए हैं, ठीक है, एनटीपीसी का कैटेगरी में देख सकते हैं आप लोग यहाँ पे, ठीक है, चेन्नई का खुला हुआ है और इस पर क्लिक करते ही एक एप्लीकेशन डाउनलोड हो जाता है, ठीक है, एक नोटिस डाउनलोड हो जाता है। तो ये नोटिस मैंने पहले से ही डाउनलोड कर रखा है, तो मैं अब यहाँ पे दिखाता हूँ आपको, ठीक है, ठीक है। तो ये, ठीक है, तो ये Valid एप्लीकेशंस का नोटिस है कि कितने Valid एप्लीकेशंस हुए हैं, तो हर एक जोन में अलग-अलग तरीके से दिया गया है, ठीक है। ओबीसी का दिया गया है, एससी एसटी सब अलग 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 कैटेगरी का भी दिया गया है, बट हमको उससे आप, आप अगर अलग कैटेगरी के हैं तो आप अपना देख सकते हैं, ठीक है। मैं जनरल की बात करूंगा, यहाँ पे जितने भी जितनी भी बात करूंगा जनरल के लिए बात करूंगा, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कि अहमदाबाद में जो टोटल फॉर्म वैलिड हुए हैं वो है forty four lakh four lakh sixty one thousand six hundred seventy seven, ठीक है, ये वैलिड है। तो four lakh sixty one thousand six hundred seventy seven, और इसमें टोटल सीट कितने थे? टोटल सीट थे दस सौ चौबीस, यानी कि वन थाउजेंड एंड ट्वेंटी फोर। तो ये मैंने कहाँ से, ये मुझे कहाँ से मिला? ये मिला है यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग, आरआरबी अहमदाबाद में दस सौ चौबीस सीट है, तो यहाँ पे लिखा हुआ है दस सौ चौबीस सीट। तो अब उसके अनुसार हम लोग जब निकालेंगे तो एक सीट के लिए कितना स्टूडेंट लड़ रहे हैं, चार सौ पचास, ठीक है, चार सौ इक्यावन मान लीजिए। तो अहमदाबाद जोन उतना भी सेफ जोन नहीं है, आपको बहुत ज़्यादा पढ़ना पड़ेगा तभी आप, क्योंकि आपको कम्पीट करना है चार सौ इक्यावन लड़कों के साथ, ठीक है, एक सीट पाने के लिए, ठीक है, एक सीट में चार सौ इक्यावन लड़के हैं। उसके बाद बात करते हैं अजमेर जोन की, ठीक है। तो अजमेर में देख सकते हैं आप लोग टोटल एप्लीकेशन जो वैलिड हुआ है पचास आठ लाख सत्तावन हज़ार छः सौ नब्बे, ठीक है। और यहाँ पे सीट कितने थे, ये देख सकते हैं सीट थे सत्रह सौ तिहत्तर, ठीक है। तो एक सीट के लिए कितने स्टूडेंट, चार सौ तिरासी पॉइंट पचहत्तर, यानी कि चार सौ चौरासी के आसपास, ठीक है। एक सीट के लिए चार सौ चौरासी स्टूडेंट को, तिरासी स्टूडेंट को रिजेक्ट मार के आपको घुसना पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं इलाहाबाद जोन। तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा एप्लीकेशन ये किए गए थे, वैलिड हुए थे अठारह लाख आठ हज़ार एक सौ छत्तीस, ठीक है। टोटल सीट कितने हैं, चार हज़ार निन्यानबे। तो यहाँ पे जो कंपटीशन है वो चार सौ इकचालीस है, ठीक है। उसके बाद बेंगलुरु में देख लीजिए आठ लाख पैंतीस हज़ार दो सौ अट्ठासी, ठीक है। यहाँ टोटल सीट है चौबीस सौ सत्तर और कंपटीशन हो जाएगा तीन सौ अड़तीस का, ठीक है। उसके बाद बात करें भोपाल की बात करें, भोपाल देखिए यहाँ पे पाँच लाख इकसठ हज़ार पाँच सौ पैंतीस, ठीक है, टोटल एप्लीकेशन वैलिड हुए हैं और टोटल सीट कितना है, सिर्फ nine thousand nine hundred, sorry total seat है नाइन हंड्रेड नाइन्टी सेवन, तो काफ़ी कम है, हज़ार से भी कम है। तो इसका जो यहाँ का कंपटीशन सबसे ज़्यादा है, यानी कि पाँच सौ तिरसठ चौंसठ लड़के एक सीट के लिए लड़ेंगे, ठीक है। तो काफ़ी यहाँ पे ये इसको रेड इसलिए कर दिया है क्योंकि ये, ये हाईएस्ट है, ठीक है। तो भोपाल से अगर आप हैं और आपका सेवन्थ फेज में है एग्ज़ाम, तो आप बहुत ज़ोर शोर से प्रिपरेशन में लग जाइए, नहीं तो फिर बहुत मुश्किल हो जाएगा, ठीक है। बहुत ख़तरनाक कंपटीशन होने वाला है। आपका अगर हो गया है एग्ज़ाम तो कोई बात नहीं, इंतज़ार कीजिए, ठीक है। उसके बाद बात करें भुवनेश्वर की। भुवनेश्वर में दो लाख दो लाख आठ हज़ार नौ सौ चौहत्तर वैलिड एप्लीकेशन थे और उनमें टोटल सीट जो है वो चार सौ अट्ठानबे सीट है, जो कि वहाँ का ये देखें तो चार सौ उन्नीस पॉइंट तिरसठ आ रहा है, ठीक है, कंपटीशन। उसके बाद बात करें बिलासपुर की, ठीक है। इधर भी मैं साथ साथ स्क्रॉल करते जा रहा हूँ ताकि आपको बना हुआ रहे कि हाँ वही सेम ही नोटिस ये कर रहा हूँ मैं, ठीक है। उसके बाद भुवनेश्वर की बात करें, सॉरी बिलासपुर की बात करें, वो तीन लाख अस्सी हज़ार दो सौ छियालीस स्टूडेंट ने फॉर्म फिलअप किया था, ठीक है। और टोटल सीट कितना है, बारह सौ सात, ठीक है। तो स्टूडेंट कितने हो जाते हैं एक सीट के लिए, तीन सौ पंद्रह। उसके बाद चंडीगढ़ की बात करें तो ग्यारह लाख, यहाँ पे भी बहुत ज़्यादा फॉर्म फिलअप हुआ था, ग्यारह लाख तिहत्तर हज़ार पाँच सौ तेईस, ठीक है। और टोटल सीट कितना है, चौबीस सौ तिरासी। तो यहाँ पे कंपटीशन हो जाता है चार सौ बहत्तर पॉइंट बासठ। तो यहाँ पे अलग-अलग कैटेगरी का भी दिया हुआ है, ठीक है। तो आप अपना कैटेगरी का भी, कैटेगरी वाइज भी देख सकते हैं। तो दो नोटिस है, एक तो आपका सीट कि, कि, किसमें कितना वैकेंसीज है और टोटल एप्लीकेशन कितना फिलअप हुआ है, हर, हर जोन के लिए अलग-अलग है, ठीक है। तो उसके बाद बात करते हैं चंडीगढ़ की, ठीक है। तो चंडीगढ़ में जो फॉर्म फिलअप हुआ था टोटल, यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग मिला मिला के, ठीक है। चंडीगढ़ में हुआ था ग्यारह लाख, ठीक है, यहाँ पे देख सकते हैं चंडीगढ़ में ग्यारह लाख तिहत्तर हज़ार पंद्रह सौ पाँच सौ तेईस, ठीक है। टोटल सीट कितना है चौबीस सौ तिरासी और स्टूडेंट पर सीट कितना है चार सौ बहत्तर, ठीक है। उसी तरह से चेन्नई में है नौ लाख बत्तीस हज़ार बत्तीस हज़ार अट्ठाईस, ठीक है। यहाँ पे दो सौ दो हज़ार छः सौ चौरानबे सीट है और कंपटीशन है तीन सौ पैंतालीस का, ठीक है। गोरखपुर है, यहाँ पे तीन लाख इक्यासी हज़ार पाँच सौ बीस टोटल सीट है बारह बारह सौ अट्ठानबे और कंपटीशन दो सौ तिरानबे, ठीक है, दो सौ चौरानबे के आसपास है। गुवाहाटी, गुवाहाटी की बात करें तो दो लाख उन्नीस हज़ार नौ सौ तैंतीस, ठीक है, सीट काफ़ी कम है आठ सौ इक्यावन, तो यहाँ पे कंपटीशन भी कम ही है, ठीक है, दो सौ अट्ठावन अट्ठावन पॉइंट चौवालीस है, ठीक है। जम्मू एंड कश्मीर एक लाख अस्सी हज़ार दो सौ बहत्तर और यहाँ पे सीट कितना है आठ सौ अट्ठानबे, नौ सौ के आसपास है, तो यहाँ का कंपटीशन है दो सौ स्टूडेंट, यानी कि दो सौ स्टूडेंट पे एक सीट एक कैंडिडेट का सिलेक्शन होगा, ठीक है। उसके बाद बात करें कोलकाता, कोलकाता जो कि बहुत हाईलाइटेड में था कि कोलकाता में बहुत ज़्यादा कंपटीशन होने वाला है, बट ऐसा नहीं है। आठ लाख पंद्रह हज़ार एक सौ इक्कीस एप्लीकेशन टोटल वैलिड हुए हैं, वहाँ पे सीट था उनतीस सौ उनचालीस, ठीक है, उनतीस सौ उनपचास, जो कि सिर्फ दो सौ छिहत्तर ही दो सौ छिहत्तर पॉइंट इकचालीस कैंडिडेट एक सीट के लिए लड़ेंगे, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा कम ईजी भी कंपटीशन नहीं है, बहुत हार्ड भी नहीं है, ठीक है, मॉडरेट है, क्योंकि हाईएस्ट तो पाँच सौ तिरसठ है, पाँच सौ तिरसठ पे एक कैंडिडेट, ठीक है। यहाँ पे देखिए दो सौ दो सौ छिहत्तर पे, ठीक है, तो बहुत ज़्यादा टफ नहीं है कोलकाता जोन में, ठीक है, मॉडरेट है। उसके बाद बात करें मालदा में, मालदा में मालदा में है दो लाख सैंतीस हज़ार चार सौ सैंतीस एप्लीकेशन वैलिड हुए हैं और सीट कितना है दस सौ तैंतालीस, तो यहाँ पे दो सौ सत्ताईस पॉइंट पैंसठ कंपटीशन है, तो बहुत ज़्यादा कंपटीशन नहीं है, ठीक है। और बात करें कंपटीशन उन लोगों के लिए है जो ओबीसी से हैं, मालदा से अगर आप लोग हैं कोई ओबीसी वाले तो उनके लिए कंपटीशन बहुत ख़तरनाक है, क्योंकि दो लाख में से ए one point one three lakh यानी कि सवा लाख के आसपास ओबीसी कैंडिडेट हैं, यानी कि उनका कंपटीशन बहुत ज़्यादा हाई हो जा रहा है, चार सौ साढ़े चार सौ के आसपास हो जा रहा है, ठीक है। जनरल तो दिख रहा है कि दो सौ सत्ताईस पॉइंट पैंसठ यानी कि दो सौ अट्ठाईस के आसपास है, लेकिन अगर ओबीसी वाले हैं तो ओबीसी के लिए साढ़े चार सौ से ऊपर कंपटीशन जा रहा है, ठीक है, माने साढ़े चार सौ पे एक लड़का सिलेक्शन होगा, ठीक है। मुंबई की बात करें तो मुंबई में ग्यारह लाख चौवालीस हज़ार आठ सौ छत्तीस एप्लीकेशन वैलिड हुए हैं और टोटल सीट कितना था तीन हज़ार छः सौ पैंसठ, ठीक है, तो तीन सौ बारह का कंपटीशन है, ठीक है।
उसके बाद बात करें मुजफ्फरपुर, मुजफ्फरपुर और मालदा लगभग लगभग सिमिलर है। आप, आप, आप अगर देखें तो कंपटीशन के हिसाब से इस, इस यहाँ पे फॉर्म फिलअप हुआ था चौहत्तर हज़ार नौ सौ तैंतीस, जो कि काफ़ी कम था, लेकिन कंपटीशन और सीट भी कम था, तीन सौ उनतीस ही था, ठीक है। तो कंपटीशन लगभग लगभग मालदा के बराबर है, दो सौ सत्ताईस पॉइंट छिहत्तर। देखिए यहाँ पे मालदा और मालदा और मुजफ्फरपुर का लगभग लगभग सिमिलर कंपटीशन है, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं पटना के। पटना में तीन लाख उनसाठ हज़ार आठ सौ छियालीस एप्लीकेशन वैलिड और सीट कितना था दस सौ उनचालीस, ठीक है। यहाँ पे कंपटीशन तीन सौ छियालीस, ठीक है, पॉइंट चौंतीस। जो कंपेयर करके देखें अगर कोलकाता से, तो कोलकाता से ज़्यादा है यहाँ पे कंपटीशन, ठीक है। पटना में, कोलकाता में दो सौ छिहत्तर ही है, लेकिन पटना में तीन सौ छियालीस है, ठीक है। तो रांची की बात करें चार लाख सत्तर हज़ार दो सौ दो सौ सड़सठ, ठीक है। यहाँ पे सीट है तेरह सौ छियासी और कंपटीशन लगभग लगभग पटना के बराबर है तीन सौ चालीस के आसपास, ठीक है। तीन सौ उनचालीस पॉइंट थर्टी यानी कि तीन सौ चालीस के आसपास पटना के आसपास ही है। पटना में छियालीस और यहाँ पे चालीस, ठीक है, तीन सौ। तो पटना और रांची में ज़्यादा कंपटीशन है कोलकाता के कंपेरेटिवली, ठीक है। उसके बाद बात करें सिकंदराबाद, सिकंदराबाद देख सकते हैं आप लोग ग्यारह लाख पैंतीस हज़ार छः सौ अट्ठावन टोटल एप्लीकेशन दिए गए थे, उनमें सीट है सिर्फ तीन हज़ार दो सौ चौंतीस और तीन सौ इक्यावन का कंपटीशन है, ठीक है। तीन सौ इक्यावन लड़के एक सीट के लिए लड़ेंगे। तो सिलीगुड़ी में देख सकते हैं, सिलीगुड़ी में जो है लोएस्ट कंपटीशन है, यहाँ पे फॉर्म फिलअप भी कम हुआ था बहत्तर हज़ार पाँच सौ उनसाठ और सीट भी कम थे चार हज़ार सॉरी चार सौ तैंतालीस, ठीक है, चार चार सौ तैंतालीस। और यहाँ का कंपटीशन सिर्फ एक सौ तिरसठ पॉइंट सात नौ है, यानी कि एक सौ चौंसठ लड़के एक सीट के लिए लड़ेंगे, जो कि काफ़ी कम है औरों को कंपेयर करके देखें तो, ठीक है। तो सिलीगुड़ी सबसे कम कंपटीशन वाला जोन इस बार के लिए है, ठीक है, NTPC के लिए। उसके बाद बात करते हैं तिरुवनंतपुरम, ये है दो लाख सतहत्तर हज़ार पैंतालीस सीट एप्लीकेशन जो है वो वैलिड हुआ था, आठ सौ सत्तानबे सीट, ठीक है, यानी कि नौ सौ के आसपास सीट है। और Students Per Seat, एक सीट के लिए कितना स्टूडेंट, तीन सौ आठ। तो आप लोगों ने देखा कि सबसे ज़्यादा जो कंपटीशन है वो भोपाल में है, ठीक है, पाँच सौ तिरसठ, और सबसे कम कहाँ पे है, सिलीगुड़ी में। आप अगर भोपाल जोन से आ रहे हैं, भोपाल जोन से, अजमेर जोन से, और आपका सेवन्थ फेज में होना बाकी है, ठीक है, तो आप तैयारी में लग जाइए, या फिर स्टेज वन दे चुके हैं तो स्टेज टू की तैयारी में लग जाइए, क्योंकि ये जोन बहुत ख़तरनाक होने वाला है, ठीक है। एक एक नंबर के लिए, पॉइंट पॉइंट मार्क्स के लिए बहुत सारे लड़के, हज़ार हज़ार लड़के बाहर निकल जाएंगे, ठीक है। तो एक भी नंबर नहीं चुकना है आपको, एक भी नंबर नहीं छोड़ना है, ठीक है।
किसी तरह से भी अच्छे मार्क्स उठाने हैं, ठीक है। और तो बात करें टोटल टोटल एप्लीकेशन कितना हुआ जो वैलिड हुआ वो 1.25 करोड़, ठीक है, वन एक करोड़ पच्चीस लाख के आसपास टोटल एप्लीकेशन वैलिड हुए हैं, ठीक है। और टोटल सीट कितना है हम हमारे यहाँ पैंतीस हज़ार दो सौ सतहत्तर सीट है, ठीक है। तो कंपटीशन बहुत ज़्यादा है, एक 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 क्या पॉइंट पॉइंट की बा, बात कर रहा हूँ, पॉइंट पॉइंट पे हज़ारों हज़ारों लड़के बाहर निकल जाएंगे। इस बार सिलेक्शन नहीं होगा, पॉइंट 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 मार्क्स की वजह से, जीरो पॉइंट समथिंग की वजह से छटे जाएंगे, उनको सबसे ज़्यादा अफसोस होगा। तो बहुत ज़्यादा मेहनत करिए जितनी जितना ज़्यादा हो सके, ठीक है। तो होप सो ये एनालिसिस आपको पसंद आई होगी। अगर ये एनालिसिस आपको पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए, ठीक है। Thank you so much for watching.